सुप्रभात। आज हम नैतिक शिक्षा का पाठ 10 से 14 तक के प्रश्न उत्तरों को करेंगे। तो पहले पाठ 10, ईश प्रार्थना। कर्तव्य मार्ग पर डट जाने के लिए यहाँ प्रभु से किस शक्ति की मांग की गई थी है? कर्तव्य मार्ग पर डट जाने के लिए यहाँ प्रभु से ऐसी शक्ति की मांग की गई है कि हम अपने कर्तव्य का पालन करने में सावधान रहें, हमारा जीवन परोपकार से भरा हो तथा हम अपने और समाज के कार्यों को ठीक प्रकार से कर सकें। जीवन को सफल बनाने के लिए क्या करना यहाँ अवश्य बताया गया है। तो जीवन को सफल बनाने के लिए सेवा और परोपकार करना यहाँ आवश्यक बताया गया है। पाठ ग्यारह, पाप के अन्न का प्रभाव। राजा साधु के पास किस लिए गया था? तो राजा साधु के पास उन्हें अपने नगर में लाने के लिए गया था। साधु राजा के पास उसके महल में क्यों गया? राजा के अत्यधिक अनुरोध करने पर साधु राजा के पास उनके महल में चला गया। तीन साल बाद राजमहल में कौन सी घटना घटी? तो तीन साल बाद कौन सी घटना घटी थी? रानी स्नानागार में नहाने गई और अपना हीरो का हार उतार कर एक तरफ रख दिया। स्नान करने के उपरांत जब वे बाहर आई तो हार उठाना भूल गई। कुछ ही देर बाद साधु स्नानागार में स्नान करने के लिए गए। हार को देखने के बाद उनका मन बदल गया। हार को उठाकर साधु राजभवन से बाहर निकल गए। साधु राजा सैनिकों के हाथ क्यों नहीं आया? साधु एक विशाल वन की ओर चला गया जिधर प्राय कोई आता जाता नहीं था। वो इस ऐसे जगह पे चला गया जहाँ पे कोई आता जाता नहीं था, जंगल में, ठीक है। इसीलिए वह राजा राजा सैनिकों के के हाथ नहीं आया। राज, राजा के जो सैनिक थे उनके हाथ में वो नहीं आया, पकड़ नहीं पाया उसको, खोज नहीं पाया उस समय वो। साधु हार लौटाने क्यों स्वयं आ गया? तो साधु को अपनी गलती का एहसास हो गया, इसलिए हार लौटाने स्वयं आ गया। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो वास्तव में पाप की कमाई का अन्न मन को बिगाड़ देता है, उसे कर्तव्य ज्ञान से विमुख विमुख कर डालता है। तो हमें जो भी है सच्ची कमाई करनी चाहिए, पाप की कमाई करने पे जोड़ नहीं देनी चाहिए। इस कहानी का यही तात्पर्य है। पाठ बारह, राष्ट्रीय प्रार्थना। ब्राह्मण तथा क्षत्रिय के क्या कर्तव्य हैं? ब्राह्मण के छह कर्तव्य और क्षत्रिय के छह कर्तव्य। तो पहले हम लोग ब्राह्मण के कर्तव्य को देख लेते हैं। यज्ञ करना, यज्ञ कराना, वेद पढ़ना, वेद पढ़ाना, दान देना और दान लेना। क्षत्रिय के छह कर्तव्य: यज्ञ करना, वेद पढ़ाना, दान देना, प्रजापालन दुष्टों का दमन और देश की रक्षा, ये क्षत्रिय का मुख्य कर्तव्य है। वैश्य और शूद्रों के कर्तव्य बताइए। वैश्य के छह कर्तव्य हैं: यज्ञ करना, वेद पढ़ना, दान देना, गौपालन, कृषि, वाणिज्य और शूद्रों के कर्तव्य। शूद्रों का काम अपने स्वभाव के आधार पर उपयुक्त तीन में से एक या अनेक की सहायता करना, यानी सभी की सहायता करना। गोधन की सुरक्षा से क्या लाभ है? तो गोधन की सुरक्षा से इनकी संख्या में वृद्धि होगी और इससे हमें यह लाभ है कि दूध, दही, घी, मक्खन इत्यादि की कमी नहीं होगी। पाठ तेरह, प्रभु का धन्यवाद। गंधर्व मुनिजन किसका ध्यान करते हैं? तो गंधर्व मुनिजन प्रभु का ध्यान करते हैं। मुनिवर कहाँ रहकर प्रभु का धन्यवाद करते हैं? तो मुनिवर मंदिरों में, कंदराओं में और पर्वतों के शिखर पर रहकर प्रभु का धन्यवाद करते हैं। जलचरों में रहने के मुख्य जलचरों के रहने के मुख्य स्थान कौन-कौन से हैं? तो जलचरों के रहने का मुख्य स्थान जलचरों के रहने का मुख्य स्थान कूप में, तालाब में और सागर की गहरी धार में जलचरों के रहने के मुख्य स्थान है। हमें कैसे अवसरों पर प्रभु को धन्यवाद देते हुए ऐसे गीतों का गान गाना चाहिए? गीतों को गाना चाहिए, गाना चाहिए लिखा हुआ है। हमें शादियों में, कीर्तनों में, यज्ञ और उत्सवों के अवसरों पर प्रभु को धन्यवाद देते हुए ऐसे गीतों को गाना चाहिए। पाठ चौदह, जीवनदायिनी दयानंद। महर्षि ने पाखंड खंडनी पताका कहाँ फहराई? तो महर्षि ने पाखंड खंडनी पताका हरिद्वार के कुंभ मेले में सप्त सरोवर पर फहराया। पान में विष देने वाले के साथ स्वामी दयानंद ने कैसा व्यवहार करने को कहा? स्वामी दयानंद ने के भक्त ने पान में विष देने वाले को पकड़कर जेल में डाल दिया और उसे कठोर दंड देने की इच्छा प्रकट की। ऋषि ने उत्तर दिया कि मैं संसार को कैद कराने नहीं, वर्ण कैद से छुड़ाने आया हूँ। तो कर्ण सिंह ने स्वामी जी का तलवार का तलवार से प्रहार, तलवार का प्रहार क्यों किया? तो कर्ण सिंह चक, चक्रकांति संप्रदाय का था। स्वामी जी के खंडन से कुपित होकर उसने उन पर तलवार से आक्रमण किया। किसने? तो कर्ण।
सत्यार्थ प्रकाश का प्रकाशन कब हुआ और इसका क्या प्रभाव पड़ा? तो सत्यार्थ प्रकाश का प्रकाशन 1875 में हुआ और इस ग्रंथ ने देश में एक जबरदस्त विचार क्रांति पैदा की। पंजाब में स्वामी दयानंद सबसे पहले कहाँ पहुँचे? तो पंजाब में स्वामी दयानंद सबसे पहले लाहौर पहुँचे। सरदार विक्रम सिंह को महर्षि ने ब्रह्मचर्य की महत्ता किस प्रकार समझाई? तो जालंधर में स्वामी जी ब्रह्मचर्य की महिमा पर बोले। वहाँ सरदार विक्रम सिंह ने उनसे ब्रह्मचर्य की शक्ति का कोई प्रमाण देने की बात कर दी। सभा की समाप्ति पर जब सरदार साहब अपनी चार घोड़ी घोड़ों वाली बग्घी पर जाने लग, लगते लगे तो स्वामी जी ने उन्हें बिना बताए पीछे से बग्घी को पकड़ लिया। कई चाबुक चाबुक लगाने पर भी जब घोड़े आगे न बढ़ पाए तो उन्होंने पीछे देखा। इससे न केवल उन्हें अपितु वहाँ की सभी जनता को ब्रह्मचर्य के बल पर विश्वास हो गया। इस प्रकार स्वामी जी ने विक्रम सिंह को ब्रह्मचर्य की बात समझाई, महत्ता की बात समझाई। गौरक्षा तथा आर्य भाषा की प्रतिष्ठा के लिए स्वामी जी ने क्या किया? गौरक्षा के लिए स्वामी जी ने गोरक्षा आंदोलन को जन्म दिया तथा गो करुणा निधि पुस्तक की लिखी, भी लिखी। आर्य भाषा की प्रतिष्ठा के लिए महर्षि ने सब जगह हिंदी भाषा को राजकाज की भाषा बनाने के लिए आंदोलन भी शुरू किया। स्वामी जी का देहवासन कब हुआ? स्वामी जी का देहवासन 30 अक्टूबर 1883 को हुआ। स्वामी दयानंद लिखित किन्हीं तीन ग्रंथों के नाम बताइए। स्वामी दयानंद लिखित तीन ग्रंथों के नाम सत्यार्थ प्रकाश, गोकरुणानिधि और संस्कार विधि, ये स्वामी जी के द्वारा लिखे गए तीन ग्रंथ हैं। तो अंततः हम कहना चाहेंगे कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे के जो बचे हुए पाठ हैं वो इसके अगले वीडियो में आपको मिलेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।